ये LOC वॉर वाकई कोई जंग छेड़ने वाली है India Pakistan की?
या फिर से महाज तो आपके दूसरे बॉर्डर्स पे खुले हुए हैं, तो आप पाकिस्तान के हवाले से क्यों बात कर रहे हैं?
नहीं, मैं मेरे लिए देखें, मुझे ये क्या ये पॉलिटिक्स है या वाकई कोई जंग छेड़ने जा रहे हैं,
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, आज pak media बात करें कैसे भारत ने एक ऐसा डिसीजन लिया है जिसके बाद पाकिस्तान को ये डर लगने लगा है कि भारत 2024 के जनरल इलेक्शन से पहले पाकिस्तान पे हमला कर सकता है। और पाकिस्तान को ये डर इसीलिए लग रहा है क्योंकि भारत ने tejas fighter jet Pakistan और चीन के बॉर्डर पे तैनात कर दिया है। तो पाकिस्तान को लगता है कि ये युद्ध करने से पहले की तैयारी भारत कर रहा है और भारत एक साथ पाकिस्तान और चीन पे हमला करेगा 2024 के इलेक्शन से पहले, ताकि मोदी जी को इलेक्शन में फायदा मिले। तो पाकिस्तान आज इसके बारे में रो रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मजेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके ये वीडियो देखते हैं।
मेरे लिए मज़ीद तशवीशनाक है और मैं इसको आ, शायद डिस्कस ना करता, लेकिन चूंकि दो दफ़ा ये बात हुई है, अभी हम rajnath singh जो कि वज़ीर दिफा हैं उनका कोट भी दिखा देंगे, उन्होंने ये दो दफ़ा बात की है पिछले तीन या चार दिनों में,
हम्म।
और दो दफ़ा उन्होंने बात की वज़ीर दिफा, और दो दफ़ा वो बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हम लाइन ऑफ कंट्रोल को अबूर कर सकते थे, हम कर सकते हैं, हम करेंगे, फिर वो कर सकते हैं, करेंगे। तो अब वायर ने आज इस पे लिखा है कि what lies behind Rajnath call for crossing LOC। ये LOC वॉर वाकई कोई जंग छेड़ने वाली है India Pakistan की या हाँ, और टाइम्स ऑफ इंडिया को मैं जो है वो ये अगर हम दिखाएं उसको कि वो कहते हैं कि Indian army will cross LOC if needed.
या फिर सियासत है?
अच्छा, इस ये ये दो दिन पहले बयान दिया था इसको, मैंने मैंने कहा यार ये पता नहीं शायद कोई बयान, फिर इन्होंने दोबारा बयान दिया है।
हम्म। तो डॉक्टर साहब, महाज तो आपके दूसरे बॉर्डर्स पे खुले हुए हैं, तो आप पाकिस्तान के हवाले से क्यों बात कर रहे हैं?
नहीं, मैं मेरे लिए देखें, मुझे ये एक तो आ, ये जो वायर ने बड़ा तबसरा इसके ऊपर लिखा है कि क्या ये पॉलिटिक्स है या वाकई कोई जंग छेड़ने जा रहे हैं, क्योंकि ये बात rajnath singh तो चलें इलेक्शन आ रहा है लोकसभा का तो उन्होंने चलें एक बयान दे दिया, मगर उसके साथ जो फॉर्मर आर्मी चीफ का बयान है कि इसके पीछे china है और टू फ्रंट वॉर, और साथ ही वो ये भी कह रहे हैं कि कोई मुल्क आज तक टू फ्रंट वॉर में नहीं जीता, ये भी वो कह रहे हैं, वो ये भी कह रहे हैं, लेकिन ये भी कह रहे हैं कि जी china इसमें इन्वॉल्व है, और जाहिर है कि वो आर्मी चीफ हैं तो वो उनके बयान को china किसी और अंदाज में लेगा।
हम्म। सर।
और साथ ही ये बयान, और तो मेरी तो मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, वही बात है ना कि क्या ये वाकई कोई वॉर ड्रम्स बजने शुरू हो गए हैं नई दिल्ली में, कि इलेक्शन उनका करीब आ रहा है।
हम्म।
पहले एक 2019 का वाक़या सबके जहनों में है, पुलवामा का, क्या वाकई कोई वॉर ड्रम्स बजना शुरू हो गए हैं?
पुलवामा।
अच्छा, उस वाक़े के बाद फिर china, वो तो 2019 का वाक़या है ना, 2020 के यानी उस वाक़े के एक साल के बाद china के साथ उनका ये गलवान वैली और ये सारा शुरू हुआ था।
कि जो tejas है उसको उड़ते हुए देखा गया है या वो डिप्लॉय किए गए हैं, इस तरह की खबरें आ रही हैं। Tejas will fly across the borders with Pakistan, बाकायदा ये खबर भी है। हमारे लिए ख़ास तौर पर ये बहुत इम्पोर्टेंट और बहुत अहम इसलिए है कि आप जानते हैं कि pakistan के बॉर्डर के साथ जो हमने बात की वो भी सामने आ रही है। तो अब pakistan के बॉर्डर के साथ अगर इस तरह की कोई भी खबर आएगी तो यकीनी तौर पर कि वो हमारे लिए अलार्मिंग न्यूज़ होगी और है। अब वो तो खैर पता चलेगा कि हम इस पे कैसे रिएक्ट करते हैं या इसको कैसे देखते हैं। यकीनी बात है कि हमारे लिए जो है ये अलार्मिंग न्यूज़ इसलिए है कि हमारे बॉर्डर्स के साथ अगर इस तरह की डिप्लॉयमेंट हो रही है तो किसी भी कंट्री के बॉर्डर्स पर अगर कोई ऐसी डिप्लॉयमेंट होगी और फिर हमारे ताल्लुकात किसी कंट्री के साथ ऐसे होंगे तो हम उसको ऐसे देखेंगे और उसके ऊपर बात भी होगी और ये कहा जाएगा कि ये जो है क्या हो रहा है या क्या अज़ाइम है India के या वो। तो हम समझ सकते हैं बिल्कुल कि कारगिल जो है उसकी हम हिस्ट्री हिस्ट्री सब अच्छी तरीके से जानते हैं, वो हमें सबको ही पता है कि क्या सूरत हाल है। लेकिन अब ये जो है ना सिलसिला कि क्या ये उसी की एक कड़ी है और क्या ये बताने की और दिखाने की कोशिश की गई है कि ऐसा कुछ होगा तो फिर ठीक है हम भी तैयार हैं या हमारी तरफ से जो है फिर देखें फिर हम क्या करते हैं वगैरह वगैरह, इस तरह की चीज़ें आपको पता चलती रहती हैं। एक तो इसको इस तरीके से देखा जा सकता है कि जनाब ये उसी एक सिलसिले की कड़ी, और दूसरा इसको इस तरीके से देखा जा सकता है कि आ, वो कहीं पर भी जो है वो डिप्लॉयमेंट हो सकती है और क्योंकि ये एक इस तरफ डिप्लॉयमेंट की बात की जा रही है तो और जो नज़र आ रहा है तो उसमें फिर ज़ाहिर है कि pakistan और China दोनों के लिए होगा। लेकिन जैसा मैंने कहा कि इस तरह की जब भी कोई मूवमेंट होती है, जैसे हमने देखा था कि अभी साउथ china सी और वहाँ पर कुछ ऐसी मूवमेंट हुई थी तो उसमें तमाम वही सामने आया था कि ये china के है, उसको काउंटर करने के लिए है, इससे pakistan का कोई ऐसा ताल्लुक नहीं है।
ना कि हमारे जितने क्लाइंट्स हैं उनमें कुछ इंडियन क्लाइंट्स भी हमारी उनसे बात होती है, तो जब हम उनसे बात करते हैं ना कि हमें इस तरह फील नहीं होता कि like something happening between us, ये सिर्फ पॉलिटिकल लेवल पे है, uh, हमारे मतलब कि अवाम के दरमियान नहीं है। तो ऑफ कोर्स हमें मिल के कुछ स्टेप फॉरवर्ड करना चाहिए हमारी, क्योंकि बेहतरी इसी में ही है। क्योंकि नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ अगर आप हिस्ट्री देख लें, जिसने भी उनके साथ मिल के काम नहीं ना किया, वो कहीं ना कहीं जाके ना उनमें वो ना lac आया, वो मुश्किलात में पड़े हैं।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो pakistan हर छोटी चीज़ पे डर जाता है और वैसे पाकिस्तानी तो कहते हैं कि हम न्यूक्लियर ताकत है, हमें किससे डर नहीं लगता। तो भारत ने अगर tejas fighter jet Pakistan Aur China के बॉर्डर पे तैनात भी कर दिया है, तो पाकिस्तान को डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि पाकिस्तान तो कहता है कि हम न्यूक्लियर ताकत है, हमें किसी से डर नहीं लगता और हम भारतीय सेना को हरा सकते हैं। तो अगर भारत ने पाकिस्तान पे हमला किया तो पाकिस्तान को भारत को हरा देना चाहिए, क्योंकि Pak media तो यही कहता है। और जहाँ तक ये है कि tejas fighter jet Kashmir के बॉर्डर पे भारत ने तैनात किया है, तो भारत ने ये इसलिए किया है कि भारत tejas fighter jet को हाई ऑल्टीट्यूड पे टेस्ट करना चाहता है, तो इसलिए वहाँ पे टेस्टिंग के लिए भारत ने तैनात किया है। और tejas fighter jet को देख के ही Pak media के पसीने छूट गए। तो अगर जंग हुई तो ये जब काम पे आएगा तो पाकिस्तान की क्या हालत होगी। तो टेस्टिंग के लिए अभी तक भारत ने tejas fighter jet को pakistan Aur China के बॉर्डर पे तैनात किया है और इसीलिए वहाँ पे उड़ते हुए भी पाकिस्तान ने देखा होगा। तो इसमें कोई ऐसी हैरानी की चीज़ नहीं है। और ये हाई ऑल्टीट्यूड पे भारत इसीलिए टेस्ट कर रहा है क्योंकि अगर जंग हुई तो जंग भी हाई ऑल्टीट्यूड पे ही होगी और tejas fighter jet वहाँ पे काम कैसे आएगा वो टेस्ट करने के लिए भारत ने ऐसा किया है। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान हर चीज़ को लेके रोने लगता है। और जहाँ तक ये चीज़ है कि 2024 से पहले भारत Pakistan Aur China पे हमला करेगा, तो भारत ने आज तक किसी पर भी पहले हमला नहीं किया। कारगिल में पाकिस्तान ने पहले हमला किया था और गलवान में चीन ने पहले। तो ये दोनों देश पहले हमला करते हैं और फिर पीटने के बाद रोते हैं कि भारत ने हम पे हमला किया। तो ये उनकी पुरानी आदत है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.